हेलो, आप मालती वर्मा बोल रही हैं? बोलिए, आपकी बेटी थाने में है, होटल में छापा पड़ा था, सेक्स रैकेट में पकड़ा है। यह क्या कह रहे हैं आप? आप शरीफ लोग लगते हैं, अभी लिखा पढ़त नहीं की है। देखिए आपकी इज्जत है जी, आप एक काम करिए, 1 लाख रुपए मुझे अभी भेज दीजिए, आपकी लड़की को छोड़ देंगे। मुझे गूगल पे करना नहीं आता, वो सब मुझे नहीं पता। आपके पास 15 मिनट है, 15 मिनट में मेरे नंबर पर पैसा आना चाहिए, वरना छापे की जो वीडियो है उसको वायरल कर देंगे, फिर खुद समझना। और बहरूपिया साइबर ठग की इस बातचीत ने 58 साल की एक महिला की जान ले ली। ये मामला ताजनगरी आगरा का, जहां पर एक सरकारी स्कूल की टीचर मालती वर्मा का एक ब्लैकमेलर ने 4 घंटे तक digital arrest रखा। पुलिस की वर्दी पहने शख्स की फोटो लगाकर व्हाट्सएप पर 8 से 10 बार उसने कॉल की। व्हाट्सएप में पकड़ी गई है। बचाने के लिए उसने 1 लाख रुपए गूगल पे से मांगे और मालती वर्मा को सदमे में आ गई और हार्ट अटैक से उनकी मौत हो गई। इस घटना के बाद मृतकों के घर पर कोहराम मचा हुआ है। क्या होता है digital arrest? Digital arrest घोटालों से सावधान रहें, जाने की क्या है ये, यह कैसे फैलता है और आपके व्यक्तिगत डेटा को सुरक्षित रखने के लिए क्या तरीका है। डिजिटल युग ने अविश्वसनीय सुविधा ला दी है। इसने साइबर अपराधियों के लिए एक नए वर्ग को भी जन्म दिया है, जो निर्दोष लोगों को धोखा देने के लिए प्रौद्योगिकी का उपयोग करते हैं। हाल के दिनों में सामने आने वाले सबसे खतरनाक और चिंताजनक घोटालों में से एक digital arrest भी है। इस नए घोटाले में धोखेबाज कानून प्रवर्तन अधिकारियों के रूप में पेश आते हैं और दहशत का माहौल बनाकर अपने लक्ष्यों से पैसे की मांग करते हैं। मैं जतिन अरोड़ा आज आपको बताने जा रहा हूं digital arrest कैसे काम करता है। आमतौर पर यह स्कैम पुलिस, सीबीआई या अन्य कानून प्रवर्तन संगठनों सहित किसी सरकारी संस्था के प्रतिनिधि के रूप में पेश किए जाने वाले किसी व्यक्ति के अनचाहे फोन कॉल या वीडियो कॉल से शुरू होता है। ये ठग अपने लक्ष्यों में डर पैदा करने के लिए कई तरीके की रणनीतियों का इस्तेमाल करते हैं। तो आज आपको इसके बारे में पूरी की पूरी डिटेल में मैं आपको बताऊंगा। जो झूठे आरोप है, कॉल करने वाले झूठा दावा करते हैं कि वे पीड़ित ने वित्तीय धोखाधड़ी, ड्रग तस्करी या मनी लॉन्ड्रिंग जैसे महत्वपूर्ण अपराध किए हैं। गिरफ्तारी की धमकी देते हैं। अगर पीड़ित उनकी बात नहीं मानता तो जालसाज तत्काल गिरफ्तारी की धमकी देकर उसे तत्काल कार्रवाई की भावना से भर देते हैं और वो डर जाता है।
अलगाव और धमकी। चीजों को नियंत्रण में रखने के लिए पीड़ितों को अक्सर वीडियो कॉल पर बहुत समय बिताने के लिए कहा जाता है। इससे वे सहायता मांगने या जानकारी की दोबारा जांच करने से बचते हैं, तो वो इस चीजों का बहुत फायदा उठाते हैं। इनकी जो वित्तीय मांगे इनकी जो रहती हैं, पीड़ितों से पैसा लेना अंतिम उद्देश्य होता है। घोटालेबाज जो अक्सर जमानत के लिए जल्दी भुगतान चाहते हैं, नकारात्मक प्रचार से बचते हैं और कानूनी फीस का भुगतान करना चाहते हैं। मनोवैज्ञानिक हेरफेर होते हैं। धोखेबाज पीड़ित की भावनात्मक स्थिति को बढ़ाते हैं और पृष्ठभूमि के लिए नकली रोने की आवाज या परिवार के सदस्यों के रूप में प्रस्तुत होने जैसी तकनीकों का उपयोग करके उन्हें अधिक कमजोर बनाते हैं। तो इस तरीके से वो जो चीजें रहती हैं वो आपके सामने है। digital arrest में घोटालेबाजों द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाले आम बहाने क्या हैं, अब उसके बारे में हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। पार्सल घोटाला। पीड़ित को सूचित किया जाता है कि अवैध वस्तुओं वाले पार्सल को रोक लिया गया है और उन्हें अपराध में फंसाया गया है। अच्छा, परिवार के सदस्यों की संलिप्तता। घोटालेबाज दावा करते हैं कि परिवार का कोई सदस्य अपराध में शामिल है और उसे तत्काल वित्तीय सहायता की आवश्यकता है। आधार या फोन नंबर का दुरुपयोग करते हैं। पीड़ित पर अपने आधार या फोन नंबर का अवैध गतिविधियों के लिए उपयोग करने का आरोप लगाया जाता है। digital arrest से खुद को आप कैसे बचा सकते हैं, अब इसके बारे में जानेंगे। डिजिटल गिरफ्तारी घोटाला बहुत जटिल है, फिर भी आप खुद को बचाने के लिए कई कदम उठा सकते हैं, जैसे कि अनचाहे कॉल से आप सावधान रहें, अज्ञात नंबरों से आने वाले कॉल को जवाब देने से बचें, खासकर उन नंबरों से जो सरकारी एजेंसियों से होने का दावा करते हैं। ऐसे कॉल से आपको सावधान रहना है। जानकारी सत्यापित करें। अगर आपको कानून परिवर्तन अधिकारी होने का दावा करने वाले किसी व्यक्ति से कॉल आती है तो आधिकारिक चैनलों के माध्यम से सीधे एजेंसी से संपर्क करके उनकी पहचान सत्यापित करें। कभी भी व्यक्तिगत जानकारी साझा न करें। फोन या ऑनलाइन किसी के साथ बैंक खाता संख्या, क्रेडिट कार्ड की जानकारी या पासवर्ड जैसी व्यक्तिगत जानकारी साझा करने से बचें। इससे आपका बहुत बेनिफिट होगा और आप इससे बचे रहेंगे। और शांत रहें। घोटालेबाज डर और घबराहट का इस्तेमाल करते हैं। अगर आप दबाव या धमकी महसूस करते हैं तो तुरंत कॉल समाप्त करें। खुद को शिक्षित करें इस चीज के बारे में कि आप सेफ हैं। नवीनतम घोटालों के बारे में जानकारी रखें और अपने परिवार और दोस्तों के साथ जानकारी को साझा करें। घोटाले की रिपोर्ट करें। अगर आपको लगता है कि आप डिजिटल गिरफ्तारी घोटाले का शिकार हुए हैं तो स्थानीय पुलिस और साइबर अपराध अधिकारियों को इसकी रिपोर्ट करें जल्द से जल्द। कानून परिवर्तन एजेंसियां और सरकारी निकाय डिजिटल गिरफ्तारी घोटाले से निपटने के लिए सक्रिय रूप से काम कर रहे हैं। उन्होंने सार्वजनिक सलाह जारी की है, धोखाधड़ी वाले फोन नंबर को ब्लॉक किए हैं और अपराधियों को पकड़ने के लिए मामलों की जांच कर रहे हैं। हालांकि रोकथाम महत्वपूर्ण है। घोटाले के बारे में जागरूक होना और आवश्यक सावधानी बरतने से आप शिकार बनने के अपने जोखिम को काफी हद तक कम कर सकते हैं। तो आपको इन सभी चीजों का ध्यान रखना है। Digital arrest sextortion OTP धोखाधड़ी के बाद देश भर में 18 ठग गिरफ्तार हो चुके हैं। वैज्ञानिकों को भी नहीं छोड़ा इन्होंने, digital arrest वालों ने। सेक्सटॉर्शन OTP के जरिए लोगों से ठगी करने के 300 से ज्यादा मामले हैदराबाद पुलिस ने अलग अलग जगहों पर राज्य से कुल 18 लोगों को गिरफ्तार कर लिया है। पकड़े गए आरोपियों से 5 लाख रुपए नगद, 26 मोबाइल फोन जब्त किए हैं, जबकि उनके बैंक खातों में 16125876 रुपए पाए गए हैं। मतलब इतने हैं कि आपको गिनती भी नहीं कर पाओगे। अभी हाल ही में महाराष्ट्र की ठाणे पुलिस ने भी 7 साल पुराने धोखाधड़ी के मामले में आंध्र प्रदेश के 3 लोगों के खिलाफ केस दर्ज किया था। देश भर में 319 से ज्यादा साइबर ठगी का अंजाम देने के लिए मामले पुलिस ने तेलंगाना समेत अलग अलग जगह से 18 लोगों को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने रविवार को कहा कि तेलंगाना सहित देश भर में 300 से ज्यादा साइबर धोखाधड़ी के मामले में शामिल 18 लोगों को अलग अलग राज्यों से एक विशेष अभियान के तहत गिरफ्तार किया गया है। तो आपको इससे साइबर जो क्राइम है इससे आपको बचकर रहना है और जो digital arrest है इससे आपको बचकर रहना है, अपने साथ वालों को बचाकर रखना है। तो अगर ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर एंड कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आप इस चैनल पर आज पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।